नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का परिवार इन दिनों CBI और ED की रेड से बेहद परेशान हो उठा है। जहां बीते सप्ताह आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के विभिन्न निजी ठिकानों पर और उनकी चार अन्य बेटियों के ठिकानों पर CBI और ED की टीम ने घंटों जांच पड़ताल की, गहन छापेमारी हुई। Rabri Devi से राबड़ी आवास में तीन घंटे तक लगभग पूछताछ की गई थी। तेजस्वी यादव को तीन बार समन जारी किया जा चुका है और अब इस पूरे मामले ने एक अलग ही तुल पकड़ लिया है। आपको बताते चले कि बुधवार को दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, उनकी पत्नी Rabri Devi और उनकी बेटी मीसा भारती की पेशी हुई, जहां को CBI की कोर्ट ने उन्हें बड़ी राहत देते हुए उन्हें जमानत दे दी। लेकिन CBI और ED की जांच पड़ताल और छापेमारी के बाद Rabri Devi अभी भी परेशान है और उनके परेशान होने की वजह क्या है? CBI और ED की टीम के अलावा कौन है जो लालू प्रसाद यादव के परिवार को परेशान करने की कोशिश कर रहा है? आखिरकार क्या है इसकी वजह और CBI और ED के बाद Rabri Devi को परेशान कौन कर रहा है, जानते हैं। दरअसल bihar की पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi दिल्ली से देर शाम patna पहुंची। Patna Airport पर पत्रकारों ने Rabri Devi से सवाल पूछा तो उन्होंने किसी तरह का जवाब नहीं दिया। हालांकि जमानत मिलने की खुशी उनके चेहरे पर साफ नजर आ रही थी। पत्रकारों के सवालों पर Rabri Devi ने इतना जरूर कहा कि पहले ED ने परेशान किया, फिर CBI ने और अब आप लोग परेशान कर रहे हैं। गौरतलब है कि जमीन के बदले नौकरी के कथित घोटाले से जुड़े एक मामले में लालू यादव, पत्नी Rabri Devi और बेटी मीसा भारती समेत सभी 16 लोगों की दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में बुधवार को पेशी हुई। कोर्ट ने पचास पचास हजार रुपए के निजी मुचलकी और इतनी इतनी जमानत राशि पर लालू यादव, Rabri Devi और उनकी बेटी मीसा भारती को जमानत दे दी। अब इस मामले की सुनवाई उनतीस मार्च को होगी। हालांकि CBI ने जमानत याचिका का विरोध नहीं किया। ये मामला लालू यादव के 2004 से 2009 के बीच रेल मंत्री रहने के दौरान उनके परिवार को कथित तौर उपहार में दी गई या बेची गई जमीन के बदले रेलवे में की गई नियुक्तियों से जुड़ा हुआ है। बहरहाल CBI ने अपने आरोप पत्र में कहा था कि भारतीय रेलवे के निर्धारित मानदंडों और प्रक्रियाओं का उल्लंघन करते हुए रेलवे में नियुक्तियां की गई हैं। इसमें नौकरी के बदले में उम्मीदवारों से सीधे या अपने करीबी रिश्तेदारों और परिवार के सदस्यों के जरिए राजद प्रमुख और तत्कालीन रेल मंत्री लालू यादव के परिवार के सदस्यों को बाजार दरों से काफी कम कीमत पर जमीन बेचने का भी आरोप लगाया गया। विशेष न्यायाधीश गीतांजलि गोयल ने 27 फरवरी को लालू यादव की बेटी मीसा भारती समेत सभी आरोपियों को समन जारी किया था और उन्हें 15 मार्च को अदालत में पेश होने का निर्देश दिया था। न्यायाधीश ने कहा कि आरोप पत्र और रिकॉर्ड में उपलब्ध दस्तावेजों और सामग्री का अवलोकन करने पर प्रथम दृष्टया ये कहता है कि भारतीय दंड संहिता की धारा 120 बी, धारा 420, चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ और चार सौ इकहत्तर तथा भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की विभिन्न धाराओं के तहत अपराध किया गया। परिणाम स्वरूप इन अपराधों पर संज्ञान लिया गया है। न्यायाधीश ने कहा कि आरोप पत्र बिना किसी गिरफ्तारी के दाखिल किया गया, केवल इस एक व्यक्ति के मामले में जो अभी जमानत पर है। CBI ने जुलाई 2022 में भोला यादव को गिरफ्तार किया था, जो कथित घोटाले के समय तत्कालीन रेलवे मंत्री lalu yadav के ओएसडी यानी कि विशेष अधिकारी थे। CBI ने 16 आरोपियों के खिलाफ आपराधिक साजिश और भ्रष्टाचार के अपराधों में पिछले साल 10 अक्टूबर को आरोप पत्र दायर किया था। Rabri Devi जैसे ही दिल्ली से patna लौटी, सुनवाई के बाद जमानत मिलने के बाद उनसे जब Patna Airport पर पत्रकारों ने सवाल करने की कोशिश की तो उन्होंने साफ तौर पर इनकार कर दिया, कोई जवाब नहीं दिया। हालांकि ये जरूर कह दिया कि पहले ED ने परेशान किया, फिर CBI ने परेशान किया, हम लगातार परेशान हो रहे हैं और अब आप लोग हमें परेशान करने की कोशिश कर रहे हैं, प्लीज आप लोग हमसे दूरी बना लें। मैं अभी किसी भी प्रकार को का कोई जवाब देने की पूरी तरीके से स्थिति में नहीं हूं। Rabri Devi का ये कहना है कि उन, उन्हें और उनके परिवार को परेशान करने की कोशिश की जा रही है, जानबूझकर फंसाने की कोशिश की जा रही है और अब जब उनके उन्हें जमानत मिल गई है तो मीडिया उन्हें परेशान करने की कोशिश कर रही है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।